Now I need something more.
A comforting lie told to protect you. Enjoy these final moments of peace.
पृथ्वी पर अब तक सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म अवतार को लेकर पहले ही ये घोषणा कर दी गई थी कि ये फ़िल्म अगले आठ सालों में एक दो नहीं बल्कि चार चार बड़े पर्दे पर आएगी। इसकी शुरुआत होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, और अगर आपको इस फ़िल्म के सेकंड पार्ट का बेसब्री से इंतज़ार है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। James Cameron ने अवतार के दूसरे भाग की रिलीज़ डेट घोषित कर दी है। ये फ़िल्म 17 दिसंबर 2021 को रिलीज़ होगी। क्रिसमस पर सिनेमाई करिश्मा का ये नज़ारा देखने के लिए आपको लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। फ़िल्म की 2025 तक की बुकिंग हो चुकी है। अवतार के अगले चार भाग की रिलीज़ डेट पहले से ही तय कर दी गई थी, लेकिन अब उसमें बदलाव हुआ है। सीक्वल यानी Avatar 2 18 दिसंबर 2020 के बजाय 17 दिसंबर 2021 को रिलीज़ होगी। तीसरा भाग पहले 17 दिसंबर 2022 को, चौथा भाग 20 दिसंबर 2024 को और पांचवा भाग 19 दिसंबर 2025 को रिलीज़ होने की जानकारी दी गई थी, लेकिन अब उसमें भी बदलाव होंगे। कैमरून ने अवतार के दूसरे भाग की शूटिंग शुरू कर दी है। विज्ञान की ये काल्पनिक कथा दूसरे भाग में कैसा रूप लेगी, क्या पता। लेकिन पैंडोरा के जीव मंडल का पता लगाने के लिए आदमी की अनुवांशिकता के मिलान की इस कहानी ने पहली बार पर्दे पर आकर 2.8 बिलियन डॉलर की कमाई की थी। दुनिया की दूसरी सबसे कमाऊ फ़िल्म टाइटैनिक की हीरोइन कैट विंसलेट को अवतार की स्टार कास्ट में शामिल किया जा चुका है। बता दें कि कैट उसी James Cameron directed film Titanic की हीरोइन है, जिसने 1997 में रिलीज़ होकर दुनिया में तहलका मचा दिया था। फ़िल्म ने पूरी दुनिया से 2.18 बिलियन डॉलर की कमाई की थी। कैमरून ही साल 2009 में आई अवतार के निर्देशक भी थे और अब इन्होंने अपनी हीरोइन को नए रोल में लाने की ठानी। ये कैट विंसलेट की कैमरून खेमे में करीब दो दशक बाद वापसी है। जेम्स ने कहा है कि वो कैट के साथ काम करने के लिए काफ़ी समय से उत्सुक थे और अब उन्हें अवतार के किरदार में ढलते देखने के लिए ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते। तो दोस्तों, अगर आपको भी अवतार फ़िल्म के सेकंड पार्ट का बेसब्री से इंतज़ार है तो हमें कमेंट सेक्शन में यस लिखकर ज़रूर बताएँ। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।